Hello friends, welcome you all on plants and planet. गर्मी का सीज़न हो और जीनिया पर बात ना हो, ऐसा कैसे पॉसिबल है? सबसे ज़्यादा खूबसूरत फूलों में से एक है ये फूल, और इतनी सारी कलर वैरायटी है कि और कुछ लगाने की ज़रूरत ही नहीं। जीनिया के ये सुंदर फूल और साइज़ आप देखिए, बड़े-बड़े साइज़ में होते हैं और सिंगल पेटल फ्लावर्स और डबल पेटल फ्लावर्स, इसमें दोनों तीनों वैरायटी अवेलेबल होती हैं। और एक बार अगर आपने इस प्लांट को लगा लिया, अगर तो ज़मीन में लगा है तो झाड़ी के जैसा बड़ा हो जाता है ये प्लांट, और अगर आप गमले में लगाते हैं जैसा कि मैंने लगाया है तो भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है गाइज़। आपके सामने ही है ये मेरे फ्लावरिंग प्लांट्स, और आप देख सकते हैं कि कितनी हैवी फ्लावरिंग इस समय जीनिया पर हुई है। और इसमें इतने सारे खूबसूरत वाइब्रेंट कलर होते हैं ना कि देखते ही आँखों में एक चमक आ जाती है। जैसा कि आप ये देखिए, ब्राइट ऑरेंज कलर, वहीं पर इसमें बेबी पिंक कलर है और एक मेजेंटा पिंक कलर है, इसका वाइट कलर। जीनिया को लगाना गाइस थोड़ा सा ट्रिकी होता है। शुरुआत में जब हम इस प्लांट को लगाएं तो कुछ बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद तो बस आपको सिर्फ इसकी फ्लावरिंग एंजॉय करनी है। शुरुआत में तो गाइस यही जानना बहुत ज़रूरी होता है कि जीनिया को कब लगाएं, क्योंकि समर सीज़न का प्लांट है ये, लेकिन बहुत ज़्यादा जब पीक समर होता है, बहुत तीखी गर्मी होती है, तो ऐसे में ये प्लांट सरवाइव नहीं कर पाता। इस लिहाज से ये बहुत ही सेंसिटिव प्लांट है। तो ऐसे में गाइज़ आप इसे लेट समर में लगाएं, जब बरसात के बाद स्प्रिंग सीज़न शुरू होता है ना, हल्की हल्की मौसम में ठंड आने लगती है, तो ऐसे में आप इस प्लांट को लगाएं तो आपको इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। सॉइल की अगर बात करें तो इस प्लांट को हल्की सी एसिडिक सॉइल पसंद होती है। तो जब आप इस प्लांट को लगाएं तो इसकी मिट्टी में 50% गार्डन सॉइल, 50% ही आप इसमें गोबर की अच्छी पुरानी वाली खाद डालें और साथ में डालें थोड़ी सी चाय की पत्ती। यहाँ चाय की पत्ती आपको फ्रेश नहीं डालनी है। चाय पीने के बाद जो पत्ती हमारी छानने के बाद निकलती है उसे सुखाकर आप रख लें, पानी में अच्छे से धो लें ताकि उसके अंदर जो चीनी की मिठास है वो ना रहे, और उस सूखी हुई पत्ती को आप इसमें डालें तो जो इसकी एसिडिक रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी हो जाएगी।
इसके अलावा गाइस आप इसमें मंथली बेसिस पर लिक्विड फर्टिलाइज़र भी डाल सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र कैसे बनाना है, इसका वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, चैनल पर डाला हुआ है, तो आप वो ज़रूर देखें और उसे अप्लाई करें अपने प्लांट्स पर। तो आप देखेंगे कि न केवल आपके फ्लावर्स के कलर वाइब्रेंट होते हैं, प्लांट भी आपका हेल्दी रहता है और फ्लावरिंग भी ज़्यादा होगी। इसके साथ ही आप और ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए भी जो फूल हमारे सूख जाते हैं उन्हें निकाल दें तो कटी हुई स्टेम से भी तीन चार और नए ब्रांचेस निकलेंगी और आप देखेंगे कि ज़्यादा ब्रांचेस होने से प्लांट भी घना होगा और फ्लावरिंग भी ज़्यादा होगी। जीनिया की वाटर रिक्वायरमेंट पर अगर बात करें गाइस तो आप डेली इसे पानी डाल सकते हैं क्योंकि समर सीज़न का प्लांट होता है, लेकिन कोशिश करें कि ओवर वाटरिंग ना करें और साथ ही इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि मिट्टी सूखी ना रहे। और अब जानते हैं कि कितनी धूप इस प्लांट को चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उन्हें हम छः से आठ घंटे की धूप में रखते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन जीनिया एक ऐसा प्लांट है गाइस जिसको बहुत ज़्यादा धूप नहीं चाहिए। सुबह के चार पाँच घंटे की धूप ही इस प्लांट के लिए सफिशिएंट होती है। और ये देखिए करीब पाँच से छः इंच की ऊंचाई है इन ग्रो बैग्स की जिसमें मैंने अपने जीनिया के प्लांट्स को लगाया हुआ है। अक्सर मैं अपने सीजनल प्लांट्स के लिए इसी टाइप के ग्रो बैग्स का इस्तेमाल करती हूँ। और अगर पेस्ट अटैक की बात करें गाइस तो अक्सर you know leaf curl की प्रॉब्लम देखी जाती है जीनिया पर। हालांकि मेरे प्लांट्स पर अभी तक ये प्रॉब्लम नहीं आई है, लेकिन उसके लिए भी कोई भी आप ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर आपके पास नीम ऑयल है तो आप नीम ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। प्रोपोगेशन के लिए गाइज़ क्योंकि सीजनल प्लांट है ये, तो जैसे ही फूल पक जाते हैं तो आप इसके बीज इकट्ठा करके रख सकते हैं ताकि नेक्स्ट सीज़न में आप इस्तेमाल कर सकें और उनसे नए-नए पौधे बना सकें। तो गाइस कैसी लगी आपको ये वीडियो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है तो। Thank you.